क्यों गिर रहा है मार्केट? लगातार आप देख रहे होंगे कि अब मार्केट में प्रॉफिट बनाना मुश्किल होता जा रहा है क्योंकि मार्केट नीचे की तरफ आते जाता है, अपने हाई से 1000 पॉइंट के आसपास नीचे यहां पर आ गया है। ऐसे सिचुएशन में सवाल यही उठ रहा है कि क्यों मार्केट नीचे की तरफ यहां पर जा रहा है। तो मैं आज आपको तीन ऐसे बड़े रीजन बताने वाला हूं कि क्यों मार्केट यहां पर गिर रहा है और क्या रिकवरी और तेजी आपको वापस देखने को मिलेगी, क्या ये बुल रन जो है वो खत्म हो गया है और क्या यहां से बियर स्टार्ट है। सारी बड़ी बातें, तीन ऐसे रीजन जो आपको न्यूज, मीडिया, आर्टिकल, यूट्यूब कहीं पे देखने को नहीं मिलेगा। बड़े ध्यान से देखिए और समझने की कोशिश करें ताकि आप जो अपने पैसे हैं उसे बचा भी ले और उसे यहां पर बना भी ले। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो, तीन बड़े रीजन आपके लिए आज के वीडियो में। नमस्कार, मैं अंकित, शुरू करते हैं market maestro philosophy of long term investing. सबसे पहला रीजन जो मैं आपको अभी बता रहा हूं, देखिए वो आपको और कोई नहीं बताएगा। पिछले छह महीने में ग्राफ आपके सामने यहां पर बाजू में दिख रहा होगा। पिछले छह महीने में आपने एक चीज देखा होगा कि जो डाउ जोन्स है वो सिर्फ तीन परसेंट का रिटर्न दिया है, जबकि सेंसेक्स जो है वो पंद्रह परसेंट का रिटर्न यहां पर दिया है। इसका मतलब है कहीं ना कहीं सेंसेक्स एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा है डाउ जोन्स के साथ में, यानी कि रिटर्न अब नीचे आ रहे हैं ताकि डाउ के साथ में एडजस्ट यहां पर हो जाए। क्यों एडजस्ट होगा डाउ के साथ सेंसेक्स, या मैं आपको बताता हूं। देखिए पिछले एक साल का भी चार्ट देखेंगे तो आप मिलता जुलता दिखाई देगा और थोड़ा सा गैप दिखाई दे रहा है। पिछले एक दो महीने में काफी ज्यादा फेस्टिव सीजन्स के कारण हमारा जो मार्केट था काफी ऊपर हो गया और पिछले छह, अगर आप पांच साल का भी ग्राफ देखोगे तो quite similar to Dow Jones है, लेकिन अभी रिसेंटली आपको पिछले एक दो महीने में थोड़ा सा गैप दिखाई दे रहा है, तो वो यहाँ पर कवर करके दोनों लाइन मिलने की कोशिश यहाँ पर कर रहे हैं। आपको चार्ट से जो है वो क्लियर कट यहाँ पर समझ में आ रहा होगा। इससे क्या होता है, देखिए मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। जो एफ I Is है वो भी यही चीज देखते हैं कि कौन से मार्केट, क्या यूएस का मार्केट अट्रैक्टिव है, इंडिया का मार्केट अट्रैक्टिव है। तो जब वो यूएस का मार्केट देखते हैं तो पिछले छह मंथ में रिटर्न नहीं बना है। अब वो इंडिया का मार्केट देखते हैं, अरे ये मार्केट ऑलरेडी बीस परसेंट का रिटर्न बना दिया है, तो अगर मुझे पैसे लगाने हैं, एफ I I को पैसे लगाने हैं, तो वो अट्रैक्टिव मार्केट में लगाएंगे, यानी यूएस मार्केट में लगाएंगे कि वो और ज्यादा रिटर्न दे सकता है, ना कि ऑलरेडी रिटर्न डिलीवर जो कर चुका है उसमें पैसे लगाएंगे। और इसी वजह से आपको एफ I Is की लगातार सेलिंग देखने को मिल रही है इंडियन मार्केट में। यही चीज वो फिगर आउट कर रहे हैं। आप भी ऐसी फंडामेंटल एनालिसिस करना चाहते हैं तो आप यूज कर सकते हैं Ticker टेप, जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। Ticker टेप में आप जाकर कोई भी शेयर फ्री में यहां पर सर्च कर सकते हैं। पिछले एक साल में वो आने वाले एक साल में कितना रिटर्न दे सकता है, कितना शेयर प्राइस जा सकता है, वो भी पता कर सकते हैं। उसका पी रेशो क्या है, सेक्टर का पी रेशो क्या है, डिविडेंड कितना देता है, कोई रिस्क तो नहीं है। मैं खुद यहां पर फंडामेंटल एनालिसिस के लिए Ticker टेप यूज करता हूं। कैश फ्लो एक्यूरेटली जो है वो Ticker टेप बताता है कि बिजनेस में फ्री कैश फ्लो कितना है। तो आप जाइए, साइन अप करिए, नवंबर में बिल्कुल फ्री है Ticker टेप, आप यूज करें, ज्यादा से ज्यादा यूटिलाइज करें, फ्री साइन अप करें और कोई भी शेयर को सर्च करें, लेने से पहले एक बार उसके फंडामेंटल एनालिसिस जरूर करें। तो जो Ticker टेप की लिंक है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है।
रीजन नंबर टू, देखिए जो दूसरा रीजन है वो है यहाँ पर काफी चौंकाने वाला आपको बताऊंगा, वो है बॉन्ड यील्ड। देखिए पिछले एक महीने में बॉन्ड यील्ड काफी तेजी से बढ़े, लेकिन मार्केट यहाँ पर करेक्ट नहीं हुआ। बॉन्ड और SHARE MARKET में दोनों में अपोजिट यहाँ पर चलता है, मैंने आपको बताया। अगर बॉन्ड यील्ड बढ़ते हैं तो मार्केट नीचे आ जाता है, बॉन्ड यील्ड कम होता है मार्केट ऊपर हो जाता है। पिछले एक दो महीनों में बॉन्ड यील्ड लगातार बढ़ रहे थे, लेकिन मार्केट यहाँ पर नीचे नहीं आ रहा था, लगातार यहाँ पर बढ़ रहा था। अब देखिए कब रिएक्शन देखने को मिलता है ये कोई भी नहीं बता सकता, लेकिन वो मिलता है। तो कहीं ना कहीं एक इफेक्ट देखने को मिला है बॉन्ड यील्ड का। मैंने मनी कंट्रोल में इंटरव्यू में भी ये चीज बताया था कि अगर मार्केट डिसरप्ट होगा, एक करेक्शन होगा, तो वो बेसिकली बॉन्ड यील्ड के कारण ही होगा, और ये जो करेक्शन है ये बॉन्ड यील्ड के कारण ही है। चलिए आपके लिए खुशखबरी ये दे देता हूँ, रिसेंटली अगर आप देखोगे बॉन्ड यील्ड पिछले छः सात दिनों से यहाँ पर नीचे आ रहा है। इसका मतलब है, इंडिकेशन है कि मार्केट थोड़ा ऊपर जा सकता है। कब जाएगा, एक महीने में, दो महीने में, डेढ़ महीने में, ये हम यहाँ पर नहीं बता सकते, लेकिन बॉन्ड यील्ड लगातार तो यहाँ पर नहीं बढ़ रहे हैं, नीचे की तरफ आ रहे हैं। मतलब जेनेट येलेन जो है यूएस में वो एक अच्छा काम करते हुए दिखाई दे रही है। तीसरा बड़ा रीजन है मार्केट के गिरने का, वो है यहाँ पर फेड की अनाउंसमेंट। अमेरिका का सेंट्रल बैंक यहाँ पर नवंबर की मीटिंग मैंने आपको बताया था बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये चीज़ मैंने जी बिजनेस के साथ इंटरव्यू में भी बोला था, मनी कंट्रोल के इंटरव्यू में भी बोला था, जितने भी इंटरव्यू हुए उसमें मैंने बताया था कि नवंबर की मीटिंग काफ़ी ज़्यादा क्रूशल है और ये मार्केट का रुख डिसाइड यहाँ पर करेगी। नवंबर के मीटिंग में फेड ने बोला है कि जो बॉन्ड रेट है, जो बॉन्ड जो है उस पर जो वो परचेस कर रहे हैं, बॉन्ड परचेस 120 यहाँ पर, उसे यहाँ पर टेपर करने की कोशिश करेंगे, कम करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा जो अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट है उसे कम कर दिया गया है, जो पैसे लगातार फ्री में मिल रहे थे उसे कम कर दिया गया है, जिसकी वजह से मार्केट में पैसे नहीं आ पा रहे। एफ I I के पास अब जो पैसा है वो लिमिटेड हो गया है। हालांकि बोरो करना अभी भी आसान है जीरो परसेंट इंटरेस्ट रेट पे, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि रेट्स भी हाइक होने वाले हैं, तो ये एक रिस्क हमें दिखाई दे रहा है। और जिस रफ्तार से बिटकॉइन बढ़ा है तो काफ़ी सारा जो पैसा है वो SHARE MARKET से बिटकॉइन में गया है, और क्या बिटकॉइन से वापस SHARE MARKET में आएगा ये तो यहाँ पर समय बताएगा। तो जो तीसरा है, जो अमेरिका में लोगों को फ्री बेनिफिट मिल रहे थे, फ्री में पैसे मिल रहे थे, वो सारी चीज़ें यहाँ पर अब रोक दी गई है, जिसके वजह से आपको अमेरिकन मार्केट भी पिछले छः महीने में एक दो परसेंट का रिटर्न दिया है, जैसा कि मैंने आपको दिखाया, और SHARE MARKET, भारतीय शेयर बाजार में भी आपको दबाव देखने को मिल रहा है। तो तीन बड़े रीजन यहां पर मैंने बताया। सबसे पहला अमेरिकन जो मार्केट है वो सबसे बड़ा रीजन है, एफ I I को अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है। दूसरा यहां पर अगर आप देखोगे बॉन्ड यील्ड सबसे बड़ा रीजन आपको दिखाई दे रहा है, और तीसरा जो फेड की अनाउंसमेंट थी लोगों के लिए वो यहाँ पर कम होते जा रही है। ये तीन बड़े रीजंस के कारण आपको मार्केट में करेक्शन देखने को मिल रहा है। उम्मीद है आज का वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को लाइक करें, SHARE MARKET जरूर और इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।